ग्रेवा से 500MG टेबलेट जो की बनाई जाती है रेवो मेट्स फार्मासिटिका के दुवारा बनाई जाती है छे गोली का यह पुरा इस्ट्री पहता है जिसका MRP230 के करीब रहता है इसके अंदर सिप्रोक्सिन्स एक्जितिल 500MG रहता है और यह एक एक बैक्टेरल इंपेक साइड इपेट कैसे ही हो जोता है ड्रग कैसे काम करेगा सेप्टी एडवाइस क्या रखने का है डोज में सुजातों कैसे लेने का और इसका सब्स्ट्यूट कोनवल सा अविलिबल है तो वो सब बाते इस वीडियो में मैं सेयर करूँ का ताकि आपको इस टेबलेट के बार ग्रेवा से 500MJ टेबलेट जोके बनाई जाती है यह चेक गोली का पूरा इस्ट्रिप रहता है और इसका MRP230 के करीब रहता हो शिप्रोक्सिन एकसिट्रिल 500MJ इसके अंदर रहती है यह टेबलेट जोके टेटमेंट करती है बैक्टेल इंपेक्शन का यह टेटमेंट करती है और urinary tract, skin, swab, tissue, blood, lungs में इसको bacterial infection होता है तब इसको यह टेबलेट को जब भी ले तो डॉक्टर की सलासे लिए अधरवाइस कुछ साइड इपेट हो सकता है जिससे क्या होता है जिससे क्या होता है बैक्टर की सलासे लिए जो सर्वाइल करने के लिए जो food required रहता है तो वो नहीं मिलता जिससे bacterial infection बढ़ता नहीं और growth नहीं होता तो ऐसे काम करती है टेबलेट तो इस टेबलेट के बारे में अगर आपको कुछ भी डाउड रहे तो comment section में पूछ सकते हो otherwise जो discussion में email आईडिये वहाँ पूछ सकते हो चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप विजि आल रकी